Hello everyone, very good morning to all of you. आज के वीडियो में 8 दिसंबर 2023 के CurrentAffairs डिस्कस करेंगे। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को अंतिम तक ध्यान से देखिएगा। CurrentAffairs की पीडीएफ Static GK के साथ आप मेरे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है, आप वहीं से डेली के डेली पीडीएफ डाउनलोड कर लिया करिए। टेलीग्राम पर मैं कई सारे क्विज भी देता हूं, तो आप उन्हें भी अटैम्प्ट किया करिए, क्योंकि वो जो क्विज में क्वेश्चंस होते हैं वो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होते हैं आने वाले एग्जाम्स के लिए। जैसे कि अभी आपका एग्जाम अब सीपीओ का लगा हुआ है, इसके अलावा एसएससी जीडी का एग्जाम लगा हुआ है और पूरे एसएससी का कैलेंडर 2024 का तो ऑलरेडी लॉन्च हो ही चुका है। तो तैयारी अपनी कस के रखिए, कमर कस के बिल्कुल सारा सिलेबस करके अपनी तरफ से तैयार रखिए। आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे सवाल ये पूछा था कि फुलेला गोपीचंद कौन से खेल से संबंधित है। तो दरअसल फुलेला गोपीचंद एक बहुत बड़ा नाम है बैडमिंटन खेल में। साल 2001 में फुलेला गोपीचंद ने इंग्लैंड में होने वाली जितनी भी बैडमिंटन प्रतियोगिताएं थी उन सबको जीता था। इसी वजह से इनको अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है भारत सरकार की तरफ से। इनको पद्म भूषण भी दिया जा चुका है, पद्मश्री भी दिया जा चुका है भारत सरकार की तरफ से। इस टाइम पर ये चीफ कोच के रूप में कार्य कर रहे हैं इंडियन बैडमिंटन टीम के लिए, जो कि इंडिया की नेशनल बैडमिंटन टीम है। तो एक तरीके से आप बोल सकते हो भारत की नेशनल बैडमिंटन टीम के चीफ कोच हैं इस टाइम पे। तो कोचिंग के लिए भी इनको भारत सरकार की तरफ से द्रोणाचार्य अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा ये एक प्राइवेट बेसिस पर अपनी एकेडमी चलाते हैं जिसका नाम है गोपीचंद बैडमिंटन एकेडमी। अब शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs। ये कौन से राज्य की राजधानी है जहां पर लघु फिल्म महोत्सव आयोजित किया जा रहा है ऑटिज्म के लिए जानकारी देने के लिए? ऑटिज्म होता क्या है पहले ये समझ लीजिए। ये एक तरीके का न्यूरो डिसऑर्डर बीमारी है। ऑटिज्म से ज़्यादातर बच्चे ग्रसित होते हैं और जब शुरुआती दौर पर बच्चे इससे ग्रसित होते हैं तो कुछ इस तरीके के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि वो बच्चा चार लोगों के बीच में अपनी बात को रखने में हेजिटेट होता है। अगर उसके घर वालों के अलावा कोई दूसरा व्यक्ति उससे बात करे तो उससे बात करने में हेजिटेट होता है, हिचकिचाने लगता है। कभी-कभी तो स्टैमरिंग भी उसे होने लगती है। इतना ही नहीं, कुछ इस तरीके के भी सिम्टम्स देखने को मिलते हैं ऑटिज्म में कि वो जो बच्चा है एक ही बार एक ही बात को कई बार बोल जाता है। उसे लगेगा कि ये नॉर्मल टर्म्स हैं, एक ही काम को वो कई बार करता रहता है, उसको लगेगा ये नॉर्मल है। तो ये बीमारी एक तरीके से न्यूरो डिसऑर्डर है। तो इसी से लोगों को जानकारी देने के लिए कि आप इनिशियल स्टेट में कैसे इसके सिम्टम से पहचान पाओगे और तभी आप इलाज करा पाओगे, ये लघु फिल्म महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। ये कहाँ पर आयोजित हो रही है? ये केरल में, केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में आयोजित किया जा रहा है महोत्सव। इस महोत्सव में ऑटिज्म से जुड़ी हुई शॉर्ट फिल्म्स दिखाई जा रही हैं जिनकी ड्यूरेशन 1 से 5 मिनट तक की है। केरल में मुख्यमंत्री हैं इस टाइम पे पिनाराई विजयन और यहाँ पे गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान।
मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में कौन शपथ लेने वाले हैं? मैंने आपको पहले ही बताया है कि अभी हाल ही में चार राज्यों के विधानसभा इलेक्शन हुए हैं और उनके नतीजे आए हुए हैं। जहां पर अगर बात करें तो राजस्थान में सरकार बदल गई है, छत्तीसगढ़ में भी सरकार बदल गई है, इसके अलावा तेलंगाना में भी सरकार बदल गई है और अब मिजोरम में भी। तो ये वो चार राज्य हैं जहां पर अभी विधानसभा के इलेक्शन हुए हैं। मिजोरम के नए मुख्यमंत्री होंगे लाल दुहोमा। क्या नाम है? लाल दुहोमा। ये जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं और ये एक्स आईपीएस अधिकारी हैं। और आपको पता है इनके बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट, इंदिरा गांधी के सिक्योरिटी इंचार्ज भी ये रह चुके हैं, लाल दुहोमा। ठीक है, फिलहाल अगर बात करें मिजोरम में तो स्पेशल प्रोविजन के अंतर्गत इस राज्य में केवल 40 सीटों का प्रावधान है और 40 सीटों में इस बार जोरम पीपल्स मूवमेंट पार्टी ने 27 सीटें अपने नाम करी हैं। तो इस वजह से इस पार्टी के ही लाल दुहोमा है जो कि अब मुख्यमंत्री बनेंगे। और 27 के अलावा अगर बात करें तो 10 सीटें जीती हैं मिजो नेशनल फ्रंट ने और बाकी बीजेपी जो है, बीजेपी ने यहाँ पर दो सीटें जीती हैं और कांग्रेस ने केवल एक सीट जीती है। तो ये है 40 सीटों का यहाँ पर लिखा जोखा जो कि मिजोरम की विधानसभा की है। मिजोरम के गवर्नर कौन है? ये जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं यही है गवर्नर। इनका नाम है हरि बाबू खम्बमपति। क्या नाम है? हरि बाबू खम्बमपति। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस हर वर्ष कौन से दिन मनाया जाता है? यह दिवस हर वर्ष पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। दुनिया भर के जो वॉलेंटियर्स हैं उनको एक तरीके से ट्रिब्यूट देने के लिए दिवस मनाया जाता है। वॉलेंटियर्स आपको पता है कौन कहलाते हैं? जो कि दूसरे की मदद करते हैं बिना किसी लालच के, बिना कुछ लिए। एक तरीके से मान लीजिए जैसे एम्प्लॉय और वॉलेंटियर में अंतर क्या होता है। एम्प्लॉय जो है वो कंपनी के लिए काम तो कर रहा है और काम करने के एवज में वो अपनी सैलरी लेता है, उसका पैसा लेता है वो। उसी तरीके से अगर वॉलेंटियर की दूसरी तरफ बात करी जाए तो वॉलेंटियर दूसरे का काम तो करेगा लेकिन उसके बदले में कुछ लेगा नहीं, उन्हें वॉलेंटियर बोलते हैं। अभी हाल ही में 115 मिलियन वर्ष पुराना शार्क मछली का जीवाश्म भारत के कौन से राज्य में पाया गया है? तो यह पाया गया है राजस्थान में। और राजस्थान में कौन से डिस्ट्रिक्ट में? जैसलमेर में। मैंने आपको कुछ टाइम पहले ही बताया था कि राजस्थान का जो जैसलमेर है ये एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का। और ये जो जीवाश्म है ये बहुत पुराना है, 115 मिलियन साल पुराना, जो कि अपने आप में प्रदर्शित करता है कि कहीं ना कहीं इंडस वैली सिविलाइजेशन है। तो सिंधु घाटी सभ्यता जब खत्म हुई होगी तो वो कहीं ना कहीं सिंधु नदी पर बाढ़ आने की वजह से ही खत्म हुई होगी। तो हमेशा जो कारण माना जाता रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता जब डिजास्ट्रस हुई होगी कंडीशन में तो कहीं ना कहीं वाटर ही उसका कारण होगा। तभी तो आप देख सकते हो आज की डेट में 115 मिलियन साल पुराना जो मछली का जीवाश्म है, ये सोचने वाली बात है राजस्थान में कैसे पाया जा सकता है।
अभी हाल ही में नाबार्ड और नाबार्ड के साथ मिलके देश पांडे फाउंडेशन और इसके अलावा कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक, इन तीनों ने एक साथ पैक्ट साइन किया है। और ये तीनों मिलकर कौन से राज्य के बेलागावी और गदाग डिस्ट्रिक्ट में फार्म पॉन्ड्स की स्थापना करेंगे। पॉन्ड्स का मतलब तालाब और फार्म का मतलब कृषि। तो कृषि करने के लिए किसानों को जो तालाब होने चाहिए उनके एक तरीके से फैसिलिटी स्वरूप, तो उसके लिए इनकी एक तरीके से आप इनको आर्टिफिशियल पॉन्ड भी बोल सकते हो, जो कि किसानों के लिए खेती बाड़ी के लिए बनाए जाते हैं। तो ये इस बार बनाए जा रहे हैं कहाँ पर? कर्नाटक में। इसी वजह से इसके लिए आगे आया है कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक। और इस बैंक का जो हेडक्वार्टर है ये है, क्या बोलते हैं इसे, धारवाड़। तो यहाँ पर आप ये बोल सकते हो कि नाबार्ड पूरे तरीके से इंस्पेक्शन करेंगे, देश पांडे फाउंडेशन अपनी तरफ से मैन पावर देंगे इसके लिए, और जो कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक है वो इसके लिए फंडिंग करेंगे। तब जाकर यहाँ के किसानों के लिए कृषि योग्य पॉन्ड्स, नए तालाब बनाए जा सकेंगे, जिसका फायदा कर्नाटक के किसानों को मिलेगा। और नाबार्ड की अगर बात करें तो एक ऐसा संस्थान है जो कि पूरे भारत भर में कृषि के लिए लोन देने का काम करते हैं। और नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। नाबार्ड के चेयरपर्सन है इस टाइम पे शाजी के वी. क्या नाम है इनका? शाजी के वी. अभी हाल ही में ये कौन है जिनके द्वारा नारायण सेवा संस्थान के प्रेसिडेंट को नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। इनके द्वारा नारायण सेवा संस्थान के जो अध्यक्ष हैं, इनका नाम है प्रशांत अग्रवाल, जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं। इनको राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। प्रशांत अग्रवाल ने अपने संस्थान के अंतर्गत पूरे भारत भर में जो डिसेबल्ड पर्सन है, ठीक है, जो विकलांग जन है, उनके लिए उत्कृष्ट कार्य किए हुए हैं। चाहे अगर बात करी जाए तो इन्होंने उनको एजुकेशन सेंटर बनाकर दिए हुए हैं, रिहैब सेंटर भी बनाकर दिए हुए हैं। इतना ही नहीं, कई तरीके की असिस्टिव डिवाइसेस भी बनाकर दी हैं, जो कि कहीं ना कहीं उनकी डेली मर्रा की जो ज़िंदगी है उसको आसान बनाने का काम करते हैं। तो हर तरीके से इनका जो संस्थान है, इन्होंने डिसेबल्ड पर्सन के लिए उत्कृष्ट कार्य किया है, जिसके लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से प्रशांत अग्रवाल सम्मानित किया गया। ध्यान रखिएगा, कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कोटक महिंद्रा ग्रुप के फाउंडर उदय कोटक, इनको अभी हाल ही में भारत सरकार की तरफ से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। 2023 के लिए टाइम्स मैगजीन की तरफ से एथलीट ऑफ द ईयर कौन रहे? तो इस बार 2023 के लिए एथलीट ऑफ द ईयर रहे लियोनल मेसी। इस टाइम पर अर्जेंटीना फुटबॉल टीम के कैप्टन भी हैं ये, और पिछले साल 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप था, वो भी अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराकर जीता है इन्हीं की कप्तानी में। लियोनेल मेसी ने अभी दो महीने पहले ही बैलन डियोर भी जीत लिया है और ये लियोनेल मेसी के करियर का आठवां बैलन डियोर है। लियोनेल मेसी पूरे दुनिया में इकलौते ऐसे फुटबॉलर हैं जिन्होंने आठ बैलन डियोर जीत लिए हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो इस टाइम पर पाँच बैलन डियोर जीत चुके हैं। तीन बैलन डियोर पीछे हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो मेसी से। और मेसी की कप्तानी में पूरे छत्तीस सालों बाद पिछले साल अर्जेंटीना ने वर्ल्ड कप जीता था फीफा में। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का आयोजन भारत के कौन से शहर में किया जा रहा है? इस बार इसका आयोजन उत्तराखंड के अंदर देहरादून में किया जा रहा है और इसकी शुरुआत आज से हो रही है आठ दिसंबर से और ये दो दिवसीय है, मतलब कल तक चलेगा नौ दिसंबर तक। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो है ये दुनिया भर के इन्वेस्टर्स को उत्तराखंड में इन्वेस्ट करने के लिए लुभा रहे हैं अपनी तरफ। इसका मेन उद्देश्य ये है कि उत्तराखंड के अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको और मजबूती प्रदान करना, जैसे कि आने वाले समय में उत्तराखंड के अंदर पर्यटन को मजबूत बनाने के लिए हर एक गाँव के अंदर स्टे फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर पुष्कर सिंह धामी की सरकार है और पुष्कर सिंह धामी अभी कुछ टाइम पहले दौरे पर भी थे उत्तराखंड के और ये कई गाँवों में जाकर रुके भी हैं और इन्होंने देखा है कि गाँव के अंदर पर्यटकों के लिए स्टे फैसिलिटी कैसी है। उत्तराखंड अपने आप में पूरा एक हिल स्टेशन स्टेट है, केवल एक डिस्ट्रिक्ट ही नहीं है, इसके लगभग हर एक डिस्ट्रिक्ट अपने आप में हिल स्टेशन है। तो यहाँ पर जो पर्यटक हैं हर साल करोड़ों की तादाद में आते हैं, जिनके लिए ये सारी फैसिलिटीज़ जो हैं ये केवल पर्यटकों को ही आराम नहीं देंगी, इवन उत्तराखंड के जो लोकल पीपल हैं इनकी भी इनकम को बढ़ावा देंगे। अब ऐसे में जो उत्तराखंड के लोग हैं उन्हें दिल्ली मुंबई जैसे शहरों की तरफ भागने की ज़रूरत नहीं होगी, वो अपने घरों में रहकर ही कमा सकेंगे। ये कौन है जो कि इंडियन आर्मी में पहली महिला मेडिकल अधिकारी बन गई हैं जिनको सियाचिन में पोस्टेड किया गया है? तो इंडियन आर्मी में फर्स्ट विमेन मेडिकल ऑफिसर ये हैं कैप्टन गीतिका कौल और इन्होंने अभी चार्ज संभाला है सियाचिन ग्लेशियर में। सियाचिन आपको पता होना चाहिए पूरे दुनिया का सबसे ऊँचा बैटल फील्ड है और ये नॉर्थन हिमालय में पड़ता है और यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो all the time minus fifty degree Celsius रहता है। यहाँ की जो ड्यूटीज़ हैं वो टफेस्ट कंडीशन है पूरे वर्ल्ड में। तो इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी महिला अधिकारी को यहाँ पर पोस्ट किया गया है। अभी कुछ टाइम पहले इस तरीके के दो क्वेश्चन मैंने आपको और बताए थे जो कि आपको ध्यान रखने हैं। यह तो हो गया इंडियन आर्मी से पहली महिला अधिकारी का। एक है इंडियन नेवी से अभी हाल ही में पहली महिला अधिकारी कौन है जिनको नेवल वॉरशिप की कमांड दी गई है, तो यह है कमांडर प्रेरणा देवस्थली। प्रेरणा देवस्थली मैं बार बार आपको इसलिए बताता रहता हूँ क्योंकि आपको याद रहे। इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था इंडियन एयरफोर्स में पहली महिला अधिकारी ये कौन है जिन्हें एडीसी की पोस्ट दी गई है, तो यह है स्क्वाड्रन लीडर मनीषा पाड़ी।
तो ये फर्स्ट विमेन ऑफिसर्स के इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों के क्वेश्चन हैं जो कि अभी पिछले दस दिन के अंदर ही बन चुके हैं। ये कौन सा ट्रेडिशनल डांस है जो कि गुजरात का है? इसको अभी हाल ही में यूनेस्को के द्वारा इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है। इनटेंजिबल का मतलब यह है जो कि फिजिकली चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती है, जो कि अपने आप में एक कला है। तो डांस अपने आप में कला है ना, कोई ये व्यक्ति या वस्तु तो है नहीं। तो ये डांस है गरबा, गुजरात का गरबा डांस यूनेस्को के द्वारा लिस्ट किया गया है कल्चरल हेरिटेज में, वो भी इनटेंजिबल में। इससे पहले अगर बात करें तो भारत की कौन सी इनटेंजिबल चीज़ है जो कि कल्चरल हेरिटेज में शामिल करी गई थी यूनेस्को के द्वारा? तो ये है दुर्गा पूजा, पश्चिम बंगाल की दुर्गा पूजा, और इसको दो साल पहले इसमें लिस्ट किया गया था। यूनेस्को की स्थापना 1945 में करी गई है, इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, और यूनेस्को के इस टाइम पे प्रेसिडेंट हैं एंड्रू अजूले। कौन है? एंड्रू अजूले। कितनी ऐसी भारतीय महिलाएँ हैं जिनको 2023 की Forbes list of most powerful women में कंसीडर किया गया है? तो दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट में टोटल चार भारतीय महिलाओं को इस बार जगह मिली है। ये चार भारतीय महिलाएँ कौन कौन है समझ लीजिए। नंबर वन पे निर्मला सीतारमन, ठीक है, इनको इस लिस्ट में बत्तीसवीं रैंक मिली है। नंबर दो पे जो है ये है एच सी एल टेक्नोलॉजीज की चेयरपर्सन रोशनी नाडर, इनको इसमें चालीसवीं रैंक मिली है, माफ़ी चाहता हूँ साठवीं रैंक मिली है इनको, सिक्सटीएथ रैंक। तीसरे नंबर पे जो है ये हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की सोमा मोंडाल, जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही चेयरपर्सन बनी थी पिछले साल, इनको इसमें सत्तरवीं रैंक मिली है। और चौथी है बायोटेक्नोलॉजी कंपनी बायोकॉन की चेयरपर्सन किरण मजूमदार शॉ, और इनको इस लिस्ट में छिहत्तरवीं रैंक मिली है। तो ये वो चार भारतीय महिलाएँ हैं जिनको शामिल किया गया है। बाकी इसकी टोटल लिस्ट पीडीएफ में मैंने दे रखी है, वहां से आप देख लीजिएगा। और अगर आप बात करें दुनिया की top three most powerful women में किसको शामिल किया गया है, तो नंबर वन पे इसमें रही हैं यूरोपियन कमीशन की प्रेसिडेंट, इनका नाम है Ursula von der Leyen, Ursula von der Leyen, ठीक है। और दूसरे नंबर पे कौन नहीं, ये यूरोपियन सेंट्रल बैंक की प्रेसिडेंट हैं क्रिस्टीन लेगार्डे, क्रिस्टीन लगार्डे। और तीसरे नंबर पे जो रही हैं ये अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट हैं, यूएस की वीपी कमाला हैरिस, कमाला हैरिस। तो ये रही हैं ओवरसीज में टॉप थ्री, और ये भारत की वो महिलाएं चार जिनको इस लिस्ट में शामिल किया गया है।
यह कौन सा राज्य है जिसने अभी पांचवा हनी बी डे सेलिब्रेट किया है ऐसा मधुमक्खी पालन परंपरा के रूप में? तो मधुमक्खी दिवस इन्होंने मनाया है नागालैंड ने, और इस बार इसका नाम इन्होंने रखा है मधुमक्खी पालन पर परंपरा दिवस। नागालैंड के अंदर अगर बात करी जाए तो करीब एक लाख से ज़्यादा लोग मधुमक्खी का पालन करते हैं, और इस बार मधुमक्खी पालन परंपरा के अंतर्गत नागालैंड के अंदर इसको इस तरीके से मनाया गया कि मधुमक्खी के शहद से बनने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा उसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट करी जाए, ताकि आने वाले समय में नागालैंड उन चीज़ों को एक्सपोर्ट कर सके। इसका सीधा सीधा फर्क नागालैंड की अर्थव्यवस्था पर भी पड़ता है। नागालैंड पे मुख्यमंत्री हैं नेपियो रियो, और नागालैंड में गवर्नर कौन है? ये हैं ला गणेशन। क्या नाम है? ला गणेशन। अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं? ये कंप्यूटर का सवाल है, आपको बताना है मदरबोर्ड के घटकों के बीच सूचना का जो प्रसारण होता है एक से दूसरी जगह, वो किसकी वजह से होता है? मतलब आप ये समझ लो, ये आपके कंप्यूटर में मदरबोर्ड है और मदरबोर्ड में कंपोनेंट लगे हैं, रैम हो गई, रोम हो गई, ठीक है, इसी में सीपीयू भी लगा रहता है, इसी में कैश मेमोरी भी लगी रहती है। तो ये सब आपस में डेटा को एक से दूसरी जगह भेज पा रहे हैं किसकी वजह से? सीमॉस की वजह से, बायोस, बस या फिर पेरिफेरल्स की वजह से? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, देखता हूँ कितने लोग सही आंसर करते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी आईडी है Varun Awasthi zero seven. 2024 के किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, आपको पता ही है वैकेंसीज का बहुत अच्छा मौका है इस बार, एसएससी ने कैलेंडर भी जारी कर दिया है, या फिर आप किसी भी राज्य के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जीएस का वेटेज आपको पता है, जीएस अपने आप में हमेशा की तरह क्रूशियल टॉपिक रहता है जो कि आपका सिलेक्शन निर्धारित करता है। तो आप जीएस के लिए मेरा जीएस जीके का फाउंडेशन प्री प्लस मेंस का 2024 का ये बैच अवेल कर सकते हैं। इसमें आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। अगर आप डिस्काउंट चाहते हैं तो आप मेरी ID S S C G S Guru at the rate Gmail dot com पर मैसेज भी कर सकते हैं अपने कॉन्टैक्ट नंबर के साथ, लेकिन करिएगा तो हम आपको इसमें डिस्काउंट भी प्रोवाइड करा देंगे। और डेली क्विज भी आप एग्जाम इंजन पे दे सकते हैं। Static GK का वेटेज भी आपको पता है, आप इस बैच को भी अवेल कर सकते हैं डिस्काउंट के साथ। और बहुत ही जल्द हम एक डिस्काउंट ऑफर भी लेकर आ रहे हैं दिसंबर का, तो उसमें भी आपको काफ़ी सारे फ़ायदे मिल जाएंगे। इसके अलावा आप मेरा हिस्ट्री, पॉलिटी, साइंस, इन सभी के स्पेसिफिक बैच भी अवेल कर सकते हैं। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।